हेलो स्टूडेंट, तो आज का हमारा टॉपिक है gravitational potential due to hollow sphere. ठीक है स्टूडेंट, तो इसे पिछले वीडियोस में भी हम लोगों ने बहुत बार होलो sphere, सॉलिड sphere का बात किया है। तो उन सारे केसेस में हम लोग तीन अलग अलग पॉइंट पे पोटेंशियल या इंटेंसिटी को कैलकुलेट करते थे। ठीक है स्टूडेंट, तो चलिए यहाँ पे भी तीन केस आएगा। पहला जो होगा वो आउटसाइड the hollow sphere, दूसरा ऑन the surface और थर्ड क्या होगा student, inside the hollow sphere. ठीक है, तो मान लेते हैं ये इसका सेंटर है और इसका रेडियस मान ले रहे स्टूडेंट होलो sphere का आर है और इस पे जो मास है वो मास कितना मान लिया स्टूडेंट, कैपिटल एम। ठीक है, तो इससे ये पॉइंट हो गया ओ सेंटर, इससे आर डिस्टेंस पे एक पॉइंट पी कंसीडर करते हैं। ये डिस्टेंस कितना स्टूडेंट, स्मॉल are, यानी ये पॉइंट कहाँ, आउटसाइड the hollow sphere. और दूसरा जो केस होगा ऑन the surface पे होगा। ठीक है, और जो थर्ड केस आता है स्टूडेंट वो कहाँ पे हो जाता है, इनसाइड the hollow sphere. तो ये तीन अलग अलग पॉइंट पे हमको फाइंड करना होता है। ठीक है, तो, तो चलिए एक रिलेशन हम लोग पढ़े थे student, gravitational potential and gravitational field intensity के बीच। तो वहां पे रिलेशन क्या आया था, I equal to minus D V upon D R. ठीक है, इसी रिलेशन का हम लोग यूज करेंगे। तो पहला जो हमारा केस होगा क्या होगा, at outside this cell. ठीक है, यानी स्मॉल are जो है स्टूडेंट वो ग्रेटर देन क्या होगा, कैपिटल आर से होगा। यही पहला केस पढ़े। तो चलिए इसका यूज करते हैं। तो देखिए इसको क्रॉस मल्टीप्लाई कर देंगे क्योंकि हमको डी we find करना है। तो डी we equal to क्या होगा, minus I into D R. Clear student, but ये स्मॉल डी वी है, हमको तो टोटल कैलकुलेट करना है, तो इसको इंटीग्रेट कर देते हैं। तो integration D V equal to minus को बाहर निकाल देते हैं। ठीक है, integration I D R. Clear student, अब यहाँ पे हमको आई का वैल्यू पुट करना पड़ेगा। आई क्या है, ग्रेविटेशनल फील्ड इंटेंसिटी। ठीक है, तो हम लोग पढ़े भी थे एक टॉपिक कि मान लीजिए एक पॉइंट है जहाँ पे एक मास रखा हुआ है पॉइंट ओ पे और इससे आर डिस्टेंस पे एक पॉइंट है स्टूडेंट पी। तो यहाँ पे इस यहाँ पे हम लोग क्या रखेंगे, टेस्ट मास को, तो इसके वजह से इधर ग्रेविटेशनल फील्ड इंटेंसिटी काम करेगा। ठीक है, आई का डायरेक्शन। बट स्टूडेंट यहाँ पे जो हम आर लेते हैं वो आर कहाँ से कहाँ लेते हैं, ओ से पी की तरफ। तो आर और आई दोनों एक दूसरे के क्या है, अपोजिट है। तो यहाँ पे हमारा जो आई आता है वो क्या आता था, G M upon R square. Clear है, बट यहाँ पे हम लोग क्या ले रहे हैं, माइनस ले रहे हैं। क्यों ले रहे हैं, क्योंकि दोनों का डायरेक्शन are और आई का जो डायरेक्शन है एक दूसरे के अपोजिट है। ठीक है, चलिए तो यहाँ पे पुट कर देते हैं minus G M upon minus G M upon R square into D R. ठीक है स्टूडेंट, अब हमको यहाँ पे लिमिट भी पुट करना है। तो लिमिट देखिए कहाँ से कहाँ तक जाएंगे। ठीक है, तो लिमिट जो स्टूडेंट हम लोग क्या करते थे, यहाँ से ये पॉइंट हमारा इन्फिनिटी होता था, तो इन्फिनिटी से पी तक ले जाना होता था, यानी इन्फिनिटी टू पी। अब इस पी का जो डिस्टेंस है वो ओ से कितना स्टूडेंट, are है, तो लिमिट हमारा इन्फिनिटी टू क्या हो जाएगा, पी हो जाएगा। ठीक है, यानी lower limit infinity, upper limit क्या हो जाएगा, पी, है ना। इधर हमारा क्या चल रहा है, इंटीग्रेशन डी बी, तो इसका लिमिट क्या हो जाएगा, इन्फिनिटी टू इस पॉइंट पी का निकालना है, इसलिए यहाँ पे हम लोग आर नहीं, इसको क्या मान ले रहे हैं स्टूडेंट, पी, ठीक है, पॉइंट पी। चलिए तब आगे बढ़ते हैं। तो यहाँ पे देखिए भी, ठीक है, इसका इंटीग्रेशन डी वी क्या हो जाएगा, V infinity to P equal to minus बाहर आ जाएगा तो प्लस में कन्वर्ट हो जाएगा, जी एम हमारा कांस्टेंट है, इसको बाहर ले आते हैं, G M, clear. Integration lower limit infinity upper limit R into क्या हो जाएगा स्टूडेंट, डी आर, ठीक है। तो देखिए यहाँ पे क्या आ जाएगा, V P minus V infinity, है ना, इक्वल टू जी एम। अब इसका अगर हम इंटीग्रेट करेंगे तो इंटीग्रेशन करने के बाद क्या आ जाएगा student, minus one upon R, lower limit infinity upper limit R, ठीक है स्टूडेंट। अब देखिए इन्फिनिटी पे जो पोटेंशियल होता है उसको हम लोग जीरो कंसीडर करते हैं, तो ये टर्म क्या हो जाएगा जीरो, तो क्या बचेगा V P equal to minus common ले लेते हैं तो माइनस जी एम, अब आर के जगह पे पहले लोअर लिमिट पुट करेंगे, आ, अपर लिमिट, तो वन अपॉन आर माइनस क्या हो जाता है लोअर लिमिट, ठीक है, तो वन अपॉन इन्फिनिटी, तो ये पूरा टर्म अगेन जीरो हो जाएगा, है ना। तो therefore V P equal to minus G M upon क्या आ जाएगा स्टूडेंट, आर आ जाएगा, है ना। ये हमारा पोटेंशियल निकला कहाँ पे, outside the cell, clear student. But हमारा नेक्स्ट जो पॉइंट होता है वो सेकेंड वाला क्या हो जाता है, at surface, at surface of the cell, ठीक है। At surface of the cell मतलब स्मॉल are किसके इक्विवेलेंट हो जाता है, कैपिटल आर का। तो उस सिचुएशन में जो पोटेंशियल आएगा, है ना, वो पोटेंशियल कितना आ जाएगा, तो इसमें यही सेम फार्मूला यूज कर लेंगे, स्मॉल are के जगह सिर्फ कैपिटल आर, तो minus G M upon capital R, clear student. चलिए अब जो नेक्स्ट है हमारा क्या है, outside, sorry next inside होगा। तो थर्ड हमारा केस है, third case inside the cell, clear student. तो इनसाइड the cell मतलब स्मॉल आर लेस देन होगा कैपिटल आर से, ठीक है। बट स्टूडेंट हम लोग क्या पढ़े हैं कि gravitational field intensity at any point inside the hollow sphere is zero, ठीक है, यानी gravitational field intensity at any point inside the hollow cell या sphere is zero. Clear student? तो अगर हम लोग अगेन इस फार्मूला को यूज कर लेते हैं, अगर D V I equal to minus D V upon D R, ठीक है, तो यहाँ पे इंटेंसिटी देखिए क्या है, जीरो होता है, ठीक है। तो इसको हम लिख सकते हैं D V upon D R equal to zero. Clear है? अगर किसी भी चीज़ का डिफ्रेंसिएशन जीरो है, इसका मतलब वो चीज फिजिकल क्वांटिटी क्या होता है स्टूडेंट, कांस्टेंट होता है। तो यहाँ पे किसका डिफ्रेंसिएशन कर रहे हैं, पोटेंशियल का, और पोटेंशियल का डिफ्रेंसिएशन क्या आ रहा है, जीरो आ रहा है। इसका मतलब है कि जो हमारा भी है वो क्या है स्टूडेंट, कांस्टेंट है, ठीक है। पोटेंशियल क्या है, कांस्टेंट है, यानी जितना जो पोटेंशियल सरफेस पे होगा उतना ही पोटेंशियल कहाँ पे होगा स्टूडेंट, इनसाइड the cell होगा, है ना। तो सरफेस पे यानी भी सरफेस इक्वल टू क्या हो जाएगा स्टूडेंट, भी इनसाइड, ठीक। तो भी सरफेस कितना आया था हमारा, minus G M upon capital R, ये हमारा क्या हो गया, भी सरफेस हो गया। क्लियर हो गया स्टूडेंट, ठीक है। तो ये बहुत ही इंपॉर्टेंट केस है कि जितना सेल होलो sphere के केस में जितना पोटेंशियल सेल के सरफेस पे होता है उतना ही पोटेंशियल कहाँ पे होता है स्टूडेंट, उस सेल के अंदर हर जगह होता है, ठीक है। तो स्टूडेंट नेक्स्ट टॉपिक है gravitational potential due to solid sphere, है ना। तो होलो sphere की तरह अगेन यहाँ पे भी क्या होगा स्टूडेंट, तीन केस हमको मिलेगा, है ना, एक outside, on the surface and inside, ठीक है स्टूडेंट। और सॉलिड sphere का मतलब है ये पूरा कम्प्लीटली फील्ड है विद मास, है ना। तो इसका रेडियस ये मान लेना स्टूडेंट, इसका सेंटर ओ हो गया और इसका जो रेडियस है वो रेडियस कितना है स्टूडेंट, कैपिटल आर है, ठीक है। तो इसका टोटल मास है कैपिटल एम, क्लियर। तो हमको फाइंड कहाँ पे करना है, एट पी यानी आउटसाइड। तो इसका डिस्टेंस मान ले रहे स्टूडेंट यहाँ से कितना है, स्मॉल are है, ठीक। एक कहाँ पे होगा, ऑन the surface, और एक कहाँ पे होगा student, inside the solid sphere, ठीक है स्टूडेंट। तो देखिए यहाँ पे हम क्या कंसिडर कर सकते हैं स्टूडेंट कि ये जो सॉलिड sphere है वो उसका टोटल मास कितना है, कैपिटल एम, यानी हम ये कंसिडर यहाँ कर सकते हैं कि ये जो सॉलिड sphere बना होगा वो बहुत सारे छोटे-छोटे होलो sphere से मिलके बना होगा, यानी जो सबसे छोटा होलो sphere होगा वो कहाँ पे होगा, सेंटर पे, फिर उससे बड़ा, फिर उससे बड़ा, इस तरीके से बहुत सारा होलो sphere मिलके क्या बनाया स्टूडेंट, सॉलिड sphere बनाया है, ठीक है। तो इस पॉइंट पी पे अगर हमको ग्रेविटेशनल पोटेंशियल निकालना है ड्यू टू सॉलिड sphere, तो हम क्या करते हैं, पहले एक होलो sphere कंसीडर कर लेते हैं, उसके वजह से यहाँ पोटेंशियल हमको पता है, ठीक है। अब उसको अगर हम इंटीग्रेट कर देंगे तो इस पूरे सॉलिड sphere के वजह से इस पॉइंट पी पे क्या होगा, पोटेंशियल आ जाएगा। क्लियर स्टूडेंट। तो यहाँ पे हम लोग एक होलो sphere कंसीडर कर ले रहे हैं, चलिए, तो यहाँ पे हम लोगों ने एक होलो sphere ले लिया और ये जो होलो sphere है स्टूडेंट, इसका जो मास है, है ना, वो मास हम लोग मान ले रहे हैं स्मॉल डी एम मान ले रहे हैं, ठीक है स्टूडेंट। इस होलो sphere का मास कितना मान लिए, डी एम, ठीक है। अब इसके वजह से इस पॉइंट पी पे चाहिए, तो हमको पता है कि अगर सेल के वजह से जो पोटेंशियल होता है वो कितना होता है, V equal to minus G M upon R होता है, यही ना, यही हम लोग पढ़े अभी पिछले टॉपिक्स में, ठीक है। तो चलिए पहला केस को देखते हैं, केस नंबर वन, ठीक है। तो केस नंबर क्या वन क्या होगा, एट आउटसाइड the sphere, ठीक है, यानी ये जो केस है student small R greater than capital R का है, ठीक है। तो पोटेंशियल क्या हो जाएगा, तो gravitational potential at P due to hollow sphere, है ना, जिसका मास कितना है, डीएम है, ठीक है, जिसका मास कितना स्टूडेंट, डीएम है। तो इसके वजह से पोटेंशियल कितना हो जाएगा, उसको हम लोग मान ले रहे हैं we one, तो V one equal to minus, इस फॉर्मूला के हिसाब से सेट कर देंगे, माइनस जी एम है, बट इस होलो sphere का जो मास है वो कितना है, डी एम है, ठीक है। तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, डी एम अपॉन डिस्टेंस कितना है, आर है, क्लियर स्टूडेंट। ये आया सेल के वजह से, बट अब हमको पूरे कंप्लीट सॉलिड sphere के वजह से चाहिए, है ना, तो इंटीग्रेट करेंगे इसको, यानी इंटीग्रेटिंग, है ना, तो इंटीग्रेट कर देंगे तो हमको टोटल पोटेंशियल मिल जाएगा भी, यानी इंटीग्रेशन कर, किसका करना है, we one का, है ना। तो पुट कर देते हैं, तो minus G D M upon R, अब देखिए माइनस बाहर आ जाएगा, जी कांस्टेंट है ये भी बाहर आ जाएगा, आर भी कांस्टेंट है, है ना। इंटीग्रेशन क्या होगा, डी एम का, तो अगर इंटीग्रेशन डी एम का करेंगे तो क्या मिल जाएगा, टोटल एम, है ना, integration of D M equal to capital M, clear student. तो minus G capital M upon R, ये आया पोटेंशियल कहाँ पे, एट पॉइंट पी पे, क्लियर स्टूडेंट। ये हमारा आया आउट साइड, ठीक। चलिए केस नंबर टू देखते हैं। केस नंबर टू में क्या होता है, at the surface, at the surface मतलब small R equal to capital R, clear student. तो यहाँ पे सेम फॉर्मूला यूज कर लेते हैं हम लोग, स्मॉल are के जगह सिर्फ क्या पुट कर देते हैं, कैपिटल आर पुट करते हैं। तो v equal to क्या हो जाएगा, minus G M upon capital R, clear student. अब हम लोग थर्ड केस को देखेंगे, तो थर्ड केस का जो कॉन्सेप्ट है स्टूडेंट थोड़ा सा डिफिकल्ट है और थोड़ा सा अलग है, है ना, तो थोड़ा उसको ध्यान से हम लोग देखेंगे।
स्टूडेंट अब केस नंबर थ्री देखते हैं। केस नंबर थ्री क्या है? एट इनसाइड the sphere, यानी small r less than capital R, ठीक है स्टूडेंट। तो हम लोग ये जो पूरा sphere है जिसका टोटल मास कितना है स्टूडेंट, कैपिटल एम है, है ना, और ये जो हमारा है point P inside the sphere है, ठीक है। तो हम लोग यहाँ से एक sphere कंसिडर कर लिए। ये जो sphere है स्टूडेंट, इसका जो मास है वो मास मान ले रहे हैं हम लोग कितना, डी एम, ठीक है। और यहाँ से यहाँ तक का सेंटर से डिस्टेंस कितना हो जाएगा, तो ओ से पी तक का जो डिस्टेंस होगा वो कितना होगा, स्मॉल are होगा, क्लियर है। तो देखिए इस पॉइंट पी पे जो पोटेंशियल होगा वो दो मासेस के वजह से होगा। पहला तो ये जो sphere है इसके वजह से भी इस पॉइंट पे पी पे मिलेगा। अब देखिए स्टूडेंट, ये जो व्हाइट वाला पार्ट दिख रहा है ये भी क्या है, पूरा मास से भरा हुआ है ना, तो इसके वजह से एक पोटेंशियल यहाँ पे मिलेगा और इस वाले मास के वजह से एक पोटेंशियल यहाँ पे मिलेगा, यानी इस पॉइंट पी पे जो होगा वो दो पोटेंशियल होगा, है ना। यानी हम बोल सकते हैं कि यहाँ पे जो टोटल पोटेंशियल भी होगा, अगर हम अंदर वाले का पोटेंशियल को we one मान लें और बाहर वाला जो व्हाइट वाला पार्ट है इसका पोटेंशियल अगर हम लोग we to मान लें तो टोटल पोटेंशियल क्या हो जाएगा, V equal to V one plus V two. Clear student. तो हमको we one भी फाइंड करना पड़ेगा, we to, और फिर दोनों को हम लोग क्या करेंगे, ऐड कर देंगे। क्लियर स्टूडेंट। तो सबसे पहले हम लोग निकाल लेते हैं पोटेंशियल किसके वजह से, इस वाले sphere के वजह से, ठीक है। तो ग्रेविटेशनल पोटेंशियल एट पी, है ना, एट पी पे किस कौन, तो उस पोटेंशियल का हम लोग क्या नाम दे रहे हैं, we one, ठीक है स्टूडेंट। तो we one के वजह से जो पोटेंशियल होगा, तो पोटेंशियल का फॉर्मूला क्या होता है, minus G M upon R, ठीक है। तो यहाँ पे जो एम है वो क्या है, डी एम है, तो यहाँ पे हम लोग मान लिए इसको डी एम अपॉन are. तो यहाँ से ओ से पी तक का डिस्टेंस कितना है, स्मॉल are है, क्लियर है। बट हमको ये डी एम पता नहीं है, तो हम लोग क्या करते हैं, डी एम फाइंड कर लेते हैं। तो डी एम का फॉर्मूला क्या हो जाता है, D M means mass, mass equal to volume into density, ठीक है, mass equal to volume into density. तो वॉल्यूम, छोटे वाले का वॉल्यूम हमको फाइंड करना है, तो इस छोटे वाले का वॉल्यूम निकालना है, तो इसका रेडियस कितना है, स्मॉल are है, तो वॉल्यूम क्या हो जाएगा, four by three pi R cube into density. तो ये जो sphere है, इस sphere का डेंसिटी हम लोग कितना मान ले रहे हैं स्टूडेंट, रो, ठीक है। तो डेंसिटी क्या हो गया, रो। ये हमारा किसका वैल्यू आ गया, डीएम का। अब ये वैल्यू यहाँ पे पुट कर देते हैं, तो therefore V one equal to minus G, अब पुट करेंगे तो into four by three pi R cube into rho upon क्या हो जाएगा स्टूडेंट, आर हो जाएगा। तो ये आर से एक आर यहाँ पे कैंसिल हो जाएगा, तो therefore V equal to four by three minus है तो minus four by three G pi R square rho आ गया। क्लियर स्टूडेंट, ये किसका वैल्यू निकल के आ गया, We one का, ठीक है। अब हम लोग को we to का वैल्यू निकालना है, ठीक है, यानी ये वाला जो मास है इस वाले मास के वजह से, तो देखिए इस वाले मास के वजह से अगर हमको निकालना है तो हम लोग क्या करते हैं स्टूडेंट, यहाँ पे ये जो पूरा सेल बना होगा वो बहुत सारे छोटे छोटे सेल से मिला होगा, मिलके बना होगा, ठीक है। तो हम लोग एक छोटा सा सेल यहाँ पे कंसिडर कर लेते हैं। अब उस सेल के वजह से अगर हम पोटेंशियल निकालेंगे और फिर इसको इंटीग्रेट कर देंगे तो इस पूरे वाइट वाले जो एरिया है, है ना, उसके वजह से हम लोग क्या कर सकते हैं, फाइंड कर सकते हैं, ठीक है। तो हम लोग यहाँ पे एक सेल कंसिडर कर लिए। अब इस सेल के वजह से इस पॉइंट पी पे निकाल लेते हैं पोटेंशियल और फिर उसको क्या करेंगे, इंटीग्रेट कर देंगे तो इस पूरे रीजन का आ जाएगा, है ना। यानी ये जो हमारा ऑरेंज कलर से जो ये रीजन है उस पूरे रीजन के वजह से इस पॉइंट पी पे पोटेंशियल कितना होगा आ जाएगा, ठीक है। तो देखिए इसके वजह से अगर हमको निकालना है तो मान ले रहे हैं यहाँ से इस जो रिंग है इस रिंग का रेडियस कितना है, एक्स है, ठीक है। और इसका जो थिकनेस है स्टूडेंट वो थिकनेस कितना है, डी एक्स है, ठीक। रेडियस कितना मान लिए एक्स और उसका थिकनेस कितना मान लिए डी एक्स मान लिए, ठीक है। तो इसके वजह से पोटेंशियल निकालते हैं। चलिए तो देखिए वो जो पोटेंशियल होगा वो पोटेंशियल कितना हो जाएगा, we to, है ना। और we to को इंटीग्रेट कर देंगे कहाँ से कहाँ तक, तो देखिए ये जो ये जो रीजन है इस रीजन का स्टार्टिंग कहाँ से है, यहाँ से, यानी ओ से इसका डिस्टेंस कितना है आर, और यहाँ से यहाँ तक जो डिस्टेंस है वो कितना है स्टूडेंट, कैपिटल आर है। तो यहाँ पे जो लिमिट लगेगा वो हमारा हो जाएगा स्मॉल are से कहाँ तक, कैपिटल आर तक। फॉर्मूला क्या है, तो माइनस जी मास चाहिए, तो इस रिंग का जो मास है वो मास कितना मान लिए, डी एम, ठीक है। तो ये हमारा आ गया D M small mass into R. तो यहाँ से पॉइंट ओ से इस रिंग का जो डिस्टेंस है वो कितना माने हैं, एक्स माने हैं, तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, एक्स हो जाएगा, ठीक है। अगेन यहाँ पे हमको डी एम नहीं पता तो फिर से डी एम फाइंड करना पड़ेगा। तो डी एम इक्वल टू के मास इक्वल टू क्या हो जाएगा, वॉल्यूम इंटू डेंसिटी, ठीक है। तो वॉल्यूम, अब देखिए अगर इस रिंग का हमको वॉल्यूम चाहिए, ठीक है, तो वॉल्यूम के लिए हम लोग क्या करेंगे, तो सरफेस एरिया निकालेंगे और सरफेस एरिया इंटू क्या करेंगे, थिकनेस। तो इस रिंग का सरफेस एरिया कितना हो जाएगा, four pi, four pi x square into thickness कितना उसका, डी एक्स। ये हमारा क्या आ गया, डी एम। अब इसको यहाँ पे पुट कर देना है, ठीक है। तो चलिए V two equal to lower limit R upper limit capital R, है ना। अब पुट करेंगे minus G D M, D M के जगह पे four pi x square D x upon क्या हो जाएगा स्टैंड, एक्स हो जाएगा, ठीक है। तो यहाँ से एक एक्स हमारा कैंसिल हो जाएगा, तो माइनस जितना भी कांस्टेंट टर्म है सबको बाहर निकाल लेते हैं, तो माइनस जी भी बाहर आ जाएगा, फोर भी पाई भी, है ना, क्लियर है। अब यहाँ पे integration lower limit small R capital upper limit capital R, अंदर क्या बचा स्टैंड, एक्स d x, ठीक है। इसको इंटीग्रेट कर देते हैं, तो इंटीग्रेट करेंगे तो क्या मिलेगा, माइनस, अच्छा यहाँ पे डेंसिटी भी लेना था, ठीक है, तो रो भी होगा, क्लियर स्टूडेंट, यहाँ पे रो भी आएगा, तो minus g four pi rho x d x. अब इसको इंटीग्रेट करेंगे स्टूडेंट, तो इंटीग्रेशन एक्स डी एक्स कितना हो जाता है, एक्स स्क्वायर बाई टू, ठीक है। तो minus four g pi rho, इसका इंटीग्रेशन कितना आ जाएगा, x square upon two, lower limit small r, capital limit, upper limit capital R, ठीक है। तो minus four g pi rho, पहले अपर लिमिट को पुट करते हैं तो capital R square upon two minus lower limit, तो small r square upon two, clear student. ये हमारा क्या निकल के आया, we to, है ना। अब हम लोग टोटल पोटेंशियल निकालना है, तो भी इक्वल टू क्या हो जाएगा, V one plus V two, है ना। तो देखिए हमारा we one कितना आया था स्टूडेंट, तो we one था हमारा minus four by three g pi r square rho, है ना। तो इसको पुट कर देंगे यहाँ पे, तो minus four by three pi g r square rho, ये we one था। अब प्लस we to को पुट करेंगे, है ना, तो we to क्या हो जाएगा, देखिए minus, minus four g pi rho, और ये हमारा ब्रैकेट में आ जाएगा स्टूडेंट इधर capital R square upon two minus small r square upon two, clear student. तो यहाँ देखिए कुछ कॉमन हो जाएगा, या फिर कॉमन ले लेते हैं पहले, है ना। तो कॉमन अगर ले लेंगे तो देखिए यहाँ पे फोर है, तो फोर कॉमन माइनस कॉमन, यहाँ पे पहले प्लस माइनस कर देते हैं, ठीक है। Minus four by three pi g r square rho plus minus minus four g pi rho r square upon two minus small r square upon two, clear student. देखिए तो इक्वल टू, अब यहाँ से कॉमन ले लेते हैं तो फोर बाई थ्री पूरा, तो माइनस कॉमन ले लिए है ना, फोर बाई थ्री। अब देखिए यहाँ पे थ्री नहीं है तो इसको मल्टीप्लाई कर देंगे थ्री से इस पूरे टर्म को, है ना, बाद में तो क्या हो जाएगा, पाई भी कॉमन हो जाएगा, जी भी कॉमन हो जाएगा, ठीक है, और रो भी कॉमन हो जाएगा, क्लियर स्टूडेंट। तो अंदर क्या बचा, इस पे आर स्क्वायर, यहाँ माइनस कॉमन हो गया है तो प्लस हो जाएगा, और यहाँ पे थ्री से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा क्योंकि थ्री कॉमन लिए हैं, है ना, और ये पूरा टर्म आ जाएगा स्टूडेंट आपका r square upon two minus small r square upon two, clear student.
चलिए अब देखिए अगर इस पूरा टर्म को हम लोग स्टूडेंट देखें थोड़ा सा, है ना, या फिर पहले हम लोग यहाँ पे सॉल्व कर लेते हैं। Minus four by three pi G rho, अब यहाँ पे सॉल्व करेंगे तो देखिए क्या हो जाएगा, आर स्क्वायर प्लस थ्री आपका हो जाएगा student R square minus R square upon two, ठीक है, minus four by three pi G rho, LCM ले लेंगे तो यहाँ पे टू आ जाएगा, है ना, और यहाँ पे हो जाएगा आपका two R square, bracket open कर देंगे, plus three capital R square minus three small R square. Clear student? तो minus four by three pi capital G rho, अब यहाँ पे, पे देखिए two R square minus three R square, तो क्या हो जाएगा three R square minus R square upon two, है ना, तो टू को बाहर ले लेते हैं तो minus one by two four pi G rho upon three लिख देते हैं, और इधर हमारा हो गया student three R square minus R square. Clear student? अब देखिए हम लोग एक फार्मूला अगर हम मास का निकालें तो मास इक्वल टू क्या हो जाता है, डेंसिटी इनटू वॉल्यूम, पूरे सेल का सॉलिड sphere का, तो four by three pi R cube हो जाएगा, ठीक है। तो थोड़ा सा यहाँ पे देखिए तो फोर बाई थ्री है, मैच कर रहा है, रो भी है, ठीक है, पाई भी है, पाई आर क्यू नहीं है स्टूडेंट, ठीक है। तो हम इस पूरे टर्म को क्या करते हैं, आर क्यू से मल्टीप्लाई कर देते हैं, ठीक है, आर क्यू से मल्टीप्लाई कर देते हैं, क्लियर है। तो यहाँ पे क्या आ जाएगा आपका, ये पूरा टर्म क्या बन जाएगा, एम बन जाएगा। अगर हम आर क्यू से मल्टीप्लाई कर देंगे तो ये वाला टर्म जो है वो आर बन जाएगा, एम बन जाएगा, ठीक है। तो उसके हम जगह हम क्या लिख सकते हैं, कैपिटल जी एम अपॉन, अब ये आर यहाँ पे आ जाएगा तो two R Q minus sign इधर रहेगा, और इधर क्या बचा है student, three R square minus small R square. ये हमारा क्या मिला, भी, ठीक है स्टूडेंट, ये हमारा क्या निकल के आ गया, भी निकल के आ गया, क्लियर है। अब देखिए अगर हमको सेंटर पे बोल देता है, ठीक है, मान लीजिए अगर बोल दिया at centre, clear, solid sphere के सेंटर पे, तो सेंटर पे आर इक्वल टू क्या हो जाएगा, जीरो, ठीक है। तो यहाँ पे आर के जगह पे जीरो पुट हो जाएगा, तो V equal to minus G M upon two R cube into three R square, है ना, तो यहाँ से कट जाएगा। तो स्टूडेंट हम लोग को भी कितना मिलेगा, minus three G M upon two R, ये कहाँ पे आएगा, सेंटर पे। Clear student?